इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे इस तू नमर है 15 का वन लिख दिया है वो गलती से लिख दिया है चलिए इसको देखते हैं ठीक है चलिए यहां दिया हुआ है 2 sin x हाना और sin 3x बराबर में 1 तो आपको याद होना चाहिए कि 2 sin a sin b का फर्मुला आपको बताया गया है cos a minus b है ना और minus cos a plus b यह बताया है तो आप चाहें तो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं कि cos क्या कर सकते है cos a minus b यानि x minus 3x और minus cos x plus 3x इतना लिख सकते हैं तो अगर cos के अंदर यहाँ minus 2x से जाए तो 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 plus में हो जाना है फर्मुला होता है क्योंकि cos minus theta बराबर आपको बताया गया ना cos theta इसलिए यहाँ से माइनस हट जाएगा minus cos 4x बराबर में 1 इसको उधर ले जाते हैं तो यहाँ हो जाएगा cos 2x बराबर 1 plus cos 4x ठीक है तो यहाँ देखिए यह cos 2x बराबर यह ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं cos 2 into 2x तो यह formula बन जाएगा ना अब आपका तो cos 2x बराबर हो जाएगा यह किसका बोलगा 2 cos square 2x का चलिए इसको एक तरफ करते हैं यानि कि इसको उधर लेके चल जाते हैं तो इधर 0 हो जाएगा उधर बत जाएगा 2 cos square 2x minus cos 2x चलिए अब क्या करना है cos 2x को common करना है यह common करिएगा तो यह हो जाएगा आपका यहां बाहर common करना है ना क्या आप common करना है cos 2x यहां बज़ जाएगा 2 cos 2x और यहां minus 1 अब अलग-अलग करते हैं ठीक है एक बाहर cos 2x बराबर 0 रखना है और एक बार आपको 2 cos 2x minus 1 बराबर 0 रखना है चलिए तो यहां से आजागा formula होता है न इसका तो 2x बराबर हो जाना है 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z तो यह इदर भाग में यानि x बराबर हो जागा 2n plus 1 pi by 2 to 4 n belongs to z ठीक है अच्छा अगला इसको देखिए लिख सकते हैं 2 cos 2x बराबर 1 terminal 2 सकते हैं 2 cos 2x बराबर 1 बल्डदा two अब आगले step में क्या करिएगा यहां से हम लिख सकते हैं यह cos में कि तना degree के वैलो होता है cos 2x बराबर cos यह जो होता है साठ degree का होता है यांश भाइब 3 का होता है तो यहां से आपका 2n π प्लस मैनस πी बाइ 3 n बिलॉंग्स टु z समझ रहा ला ठीक है अभी आपका x के साथ यो यह दो है उदर चला जाएगा यानि x बराबर हो जाएगा n πी प्लस मैनस πी बाइ 6 हाना और n बिलॉंग्स टु z क्लियर होगे चलिए 6 है आपका थोड़ा ध्यान से देख लेंगे ठीक है चलते आगे बढ़ते हैं इसमें